हेलो जी, जय माता दी, राम राम जी सबको, कैसे हैं आप? I hope friends आप सभी अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स मेरे चैनल का नाम है Himachali Vlogger Krishna और मैं कृष्णा करती हूँ आप सभी का स्वागत अपने चैनल पर। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं ब्लॉग की शुरुआत और ब्लॉग की शुरुआत करने से पहले please like share and subscribe. और हाँ, जो पहली बार आए हैं तो पक्का बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। और ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूं मैं फ्रेंड्स आज शाम के टाइम से। और कहां पर हूं मैं थोड़ा सा करती हूं आप लोगों के साथ में शेयर, और क्या करने आई हूं वो भी सब आप लोगों के साथ में शेयर करती हूं। और हाँ, सबसे पहले आप सभी लोग मुझसे पूछ रहे थे ना कि मेरी तबीयत कैसी है, तो तीसरे दिन मैं आज उठी हूँ और तीन दिनों से बेटर हूँ थोड़ा सा, तो बाहर आ गई थी। पर जैसे ही बाहर आई ना तो बस हल्की हल्की सी बारिश की बूंदें फिर से शुरू होगी। और दिखाती हूँ मैं आपको जो सामने का मौसम का जो नज़ारा है वो किस प्रकार से है। और अभी मैं जा रही थी बस रोड रोड से लकड़ी लेने के लिए। और देखिए यहाँ पर मेरे पीछे ये आज सुबह ही आ गया है, नीचे को उतर गया, परेशान हो रहा था ऊपर। और इसमें खेत में बिजी थी, हमने चरी मिक्स मक्की, तो ये आधा चला गया नीचे को। और यहाँ पर हो गया था रोड बंद, तो अभी आई थी मशीन, उन्होंने इसको साइड हटा दिया क्योंकि यहाँ पे पेड़ गिरा था। और मुझे ले जानी है लकड़ी, मैं ले जाऊंगी लकड़ी। और देखिए पीछे से आ रहा है चेतन, मुझे बोल रहा था मम्मी बारिश लगी है बहुत और ना मेरा सिर ना गिल्ला हो जाएगा और मैं बीमार हो जाऊंगा। और देख सकते हैं फ्रेंड्स आप मेरे पीछे ना कितनी धुंध पड़ी है, मौसम बिल्कुल ख़राब है, बिल्कुल ख़राब। दिन को थोड़ा बारिश का आराम था बट अभी धीरे धीरे स्टार्ट हो गई है बारिश लगनी। और अगर मुझे पता होता ना कि बारिश लग जानी तो मैंने नहीं आना था, सच्ची में नहीं आना था। ये देखो कैसे चल रहा है ना। और मैं दराट लेके, क्योंकि हमारे को ले जानी है लकड़ी, सूखी लकड़ी और दराट साथ में। और यहाँ पे मुझे काटनी है सड़क के निचली साइड को, दिखाती हूँ कहाँ काटनी है। तो देखिए मुझे काटनी है इसकी लकड़ी। ये साथ में एक देवदार का पेड़ है और जो दूसरा है वो कक्कड़ का पेड़ है। तो कक्कड़ की लकड़ी सड़ जाती है, तो बस इसको ले जाऊंगी जलाने के लिए। और देख चेतन उतर रहा, ऐसे रास्ते देख, बुरे हाल रास्तों के। और ये तो उतर गया बट मुझे उतरना पड़ेगा अब धीरे धीरे। और देखिए कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा, ये धुंध ही धुंध पड़ी है, ये देखिए।
पहाड़ों के मौसम का कोई भरोसा नहीं होता, कब जैसे बारिश लगना स्टार्ट हो जाए। और और ये देखिए चला गया नीचे। और यहाँ से मैं भी थोड़ा थोड़ा नीचे उतर रही थी और बारिश लग चुकी है, दिन हल्की हल्की सी आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी पत्तों पर हल्की हल्की बारिश स्टार्ट हो गई है। तो बस हम लकड़ी काटेंगे फटाफट से और चले जाएंगे घर को, क्योंकि मेरी तबीयत अभी ज़्यादा ठीक नहीं है। और जैसे ही ना ये बारिश के छींटे ऊपर पड़ते हैं तो बहुत ज़्यादा ठंड महसूस होती है। ये है पहाड़ों पे मौसम बरसात का, कितना प्यारा लग रहा है ना। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब तक मैंने ना बस ये थोड़ी सी लकड़ी की थी तब तक लग गई बारिश और मैं भीग गई। वैसे भी और भी ज़्यादा बीमार हो जाऊंगी, मुझे नहीं लगता ठीक हो पाऊंगी, क्योंकि सर्दी से ना बुरे हाल हो रहे हैं। और पता है क्या, ये जो लकड़ी है ना, इसके पीछे आजकल हमें कितनी तकलीफ़ उठानी पड़ती, क्योंकि आजकल बरसात के मौसम में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है गांव में, वो होती है आग जलाने की। आग नहीं जलती यार। ये देखिए, ये महाराज जैसे आए थे खाली ना, वैसे ही खाली खाली चल पड़े, क्योंकि मैंने इसको बोला तू चल मरने दे, तू लकड़ी ले जाना, तो खाली चल पड़ा और मैं थोड़ी सी लकड़ी ले जाऊंगी। ये देखिए बारिश कितनी ज़्यादा होगी, पूरा रोड गिल्ला और ये चल रहा दराट के साथ, देख क्या कर रहा है। इसको हमेशा मस्ती सूझती रहती है। और ये देखिए कितनी तेज़ तेज़ बारिश लगने लगी सामने से। बहुत ख़तरनाक मौसम हो रहा है आजकल सच्ची में। ये देखिए
मौसम कब जैसे बदल जाता कोई पता ही नहीं चलता।
और मैं पहुंचने वाली थी घर पे, पर मैं भीग चुकी थी बिल्कुल आधी अधूरी सी और तबीयत ठीक होने का बिल्कुल नाम नहीं ले रही है। और मैंने ज़्यादा ब्लॉग में कुछ भी नहीं डाला है आजकल, क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं है और जब तबीयत सही नहीं है तो कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा है। तो बस आज के ब्लॉग में बस इतना ही है फ्रेंड्स, और मैं ब्लॉग की कर दूंगी यहीं पे एंड, और आप लोगों से मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में अपने। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार आए हैं चैनल में तो लास्ट बार फिर रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। और मिलेंगे किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.